काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मौसम है आज अपने लॉस सेंटोस में, और लॉस सेंटोस के हाल काफ़ी बढ़िया चल रहे हैं इस वक्त। बस मेरे हाल बेहाल हो रखे हैं यार इस वक्त, क्योंकि ज़रा तुम लोग यार मेरे बैंक में पैसे देखो कितने हैं, मैं तुम लोगों को दिखाता हूँ ज़रा। मनी एंड सर्विसेज, और मेरे बैंक अकाउंट में इस वक्त सिर्फ और सिर्फ तीन सौ अट्ठाईस डॉलर है भाई, तीन सौ अट्ठाईस डॉलर बस। इसके अलावा मेरे पास एक फूटी कौड़ी भी नहीं है भाई। कितने ज़्यादा बुरे हालात हैं मेरे इस वक्त लिटरली में भाई। लॉस सेंटोस में अगर अमीरों की लिस्ट छोड़ो, गरीबों की लिस्ट निकली तो उसमें भाई मैं टॉप पर आऊँगा, क्योंकि सबसे कम पैसे होंगे मेरे पास भाई। तीन सौ अट्ठाईस डॉलर सिर्फ और सिर्फ बैंक में इस वक्त। कोई बात होती है भाई, कुछ काम करना पड़ेगा, कुछ मेहनत करनी पड़ेगी भाई, वरना लिटरली मैं कल को मान लो भाई अभी बहुत पैसों की ज़रूरत पड़ गई तो मैं कहाँ से जुगाड़ करूँगा। और एक सेकंड, ये क्या चीज़ है भाई, ये क्या चीज़ है जो हमारे घर की छत से ही शुरू हो रही है? हेलो ओए shinchan पिंचन भाई, तुम लोगों ने ये चीज़ देखी भाई हमारी छत पे? अरे हाँ यार, तुमने भी वो चीज़ देखी क्या? अबे मैंने तो सबसे पहले देखी है। अरे तुमसे पहले हम लोगों ने देख लिया यार वो। वो है क्या? यार कल भी पता नहीं भाई, हम लोग भी देखने नहीं गए हैं। क्यों भाई देखने क्यों नहीं गए? अरे हमें लगा तुम जगोगे तो क्या पता तुम्हें पता होगा इसके बारे में। नहीं नहीं भाई, मेरे को नहीं पता इसके बारे में, तुम लोगों को भी नहीं पता? अरे नहीं, बिल्कुल भी नहीं पता। तो चलो फिर देखते हैं, ऊपर ये स्टार्टिंग लाइन लगी पड़ी है भाई। एक काम करते हैं, ऊपर चलते हैं, सब कुछ पता चल जाएगा गाइस क्या सीन है। आ जाओ भाई shinchan पिंचन, लेट्स गो, चल के देखते हैं भाई किसने हमारे घर के छत पे ये ये रैंप वगैरह लगवा दिया। किसकी इतनी हिम्मत हो गई भाई रैंप लगवाने की, बताओ यार। स्टार्टिंग लाइन, स्टार्टिंग का बैनर भी यहाँ पर लगवा दिया है। कोई बात होती है ये? एक तो वैसे हमारे पास तीन सौ अट्ठाईस डॉलर है, खर्चा करने के लिए कुछ है नहीं, इसका पैसा अलग से मांग लिया। तो कौन है ये? यहाँ पर एक बंदा तो खड़ा है, कुछ हाथ में बोर्ड वगैरह लेके। Start prolapse Los Santos triathlon, और ये सब स्पॉन्सर्स है भाई इस रेस के। अरे भाई हेलो हेलो भाई, क्या ड्रामा चल रही है लॉस सेंटोस में? तुम कौन हो? मैं इस घर का मालिक हूँ भाई, मेरे घर की छत पे ही ये रैम का बैनर लगा के तू यहाँ पर पूछ रहा है कि तुम कौन हो? अच्छा तो तुम्हारा ही नाम ही है फ्रैंकलिन। हाँ भाई मेरा ही नाम है फ्रैंकलिन। पहले ये बताइए इस, इस घर पे ये लगवाने की परमिशन किसने दी? हमने तो किसी ने परमिशन मांगी ही नहीं। अबे तो क्यों नहीं मांगी परमिशन? आ, हमारी मर्जी जहाँ होती है हम तो वहीं पर रैंप लगा देते हैं। ओए फालतू की बकवास नहीं चाहिए मेरे को, तू सबसे पहले ये बता किसने लगवाया है यहाँ पर ये रैंप? हमने लगवाया है। अबे हमने मतलब किसने लगवाया है? मैंने लगवाया है। किससे पूछ के? बिना किसी से पूछे। अरे मेरे घर का रैंप है, मतलब मेरे घर पे तूने रैंप लगा लिया, वो भी मेरा बिना परमिशन के, मैं पुलिस बुला दूंगा। मैं एक्चुअली मैं पुलिस वाला ही हूँ। तो तो मैं मिलिट्री बुला दूंगा। मैं एक्चुअली मैं पहले मिलिट्री वाला ही था। अबे मैं मैं प्रेसिडेंट बुला रहा हूँ लॉस सैंटोस का, रुक तू। प्रेसिडेंट मेरा भाई ही है। अबे यार तू क्या है भाई, कहाँ कहाँ तेरी पहुँच है? जहाँ तक सोच सकते हो वहाँ तक। पहले तू ये बता तूने ये रैम क्यों लगवाया है? मैं तुम्हें काफ़ी अच्छा मौका दे रहा हूँ पैसे कमाने का। क्या बकवास कर रहा है? बिल्कुल। एक सेकंड एक सेकंड, रुक जा रुक जा। ओए shinchan पिंचन चौप भाई आओ बे, ये जो बंदा है हमारे घर की छत पे ही हमें पैसा कमाने का मौका दे रहा है, आ जाओ। अरे क्या बकवास कर रहे हो यार? मैं भाई साहब कल क्या बोल रहा है, पैसे कमाने का मौका? हाँ भाई ये जो बंदा है जिसने हमारे घर की छत पे ये रैंप लगवाया है, ये भाई पैसे कमाने का मौका दे रहा है। मैं भाई हमें नहीं कुछ पैसे वैसे कमाने हैं। अबे पहले सुन तो लो उसकी बात, क्या कहना क्या चाह रहा है वो। अरे ठीक है यार चलते हैं, जरा सुनते हैं कैसे पैसा कमवाएंगे ये अंकल हमें। आ जाओ आ जाओ फटाफट से छत पे आ जाओ। तो सर बताओ फटाफट से, हम लोग सारे आ चुके हैं, फटाफट से बताओ किस किस तरीके से हम लोग यहाँ पर पैसे कमा सकते हैं। तो मेरी बात को ध्यान से सुनो, ये जो रैंप है बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट रैंप है। <laughs> इसमें डिफ़िकल्ट क्या लग रहा है यार, सिंपली जाना ही तो आगे। वैसे ये पार्कोर रैंप है, बाइक रैंप है, कैसा रैंप है ये? Parkour ramp. अच्छा बिना बाइक वगैरह वाला? बिल्कुल। ओके फिर तो और भी ज़्यादा इजी है यार, इसमें बस मस्त बिंदास चलना ही तो है। ओए अभी शुरू नहीं कर सकते तुम। नहीं मैं शुरू नहीं कर रहा, मैं बता रहा हूँ काफ़ी ज़्यादा इजी है, चलना ही तो है आगे इसमें। तो मेरी बात को ध्यान से सुनो, इस पार्कोर रेस को करने का मौका सबको मिलेगा, लेकिन जो इस पार्कोर रेस को जीतेगा उसे इन तीनों व्हीकल्स में से एक व्हीकल चुनने का मौका मिलेगा। उसके बाद जो दूसरा कंप्लीट करेगा इसे, फिर बचे हुए दो व्हीकल्स में से वो व्हीकल चुन सकता है, और जो एंड में कंप्लीट करेगा उसे जो सबसे लास्ट में व्हीकल बचा होगा उसे वो व्हीकल लेना होगा। ओ तेरी, मतलब तीन प्राइज है इस रैम चैलेंज के। बिल्कुल। अरे वाह ये तो बहुत ही बड़ा और सॉलिड रैम चैलेंज है यार। अब मैं मैं पार्टिसिपेट करने के लिए रेडी हूँ, लेकिन इसकी एक शर्त है। क्या? अगर कोई भी इस रैम चैलेंज को कर रहा होगा तो उसे बाकी के प्लेयर्स या कंटेस्टेंट देखेंगे नहीं। अच्छा मतलब मैं अगर पहले जाऊंगा इस रैम चैलेंज को करने के लिए तो shinchan पिंचन और चॉप को छुपना होगा। बिल्कुल, वो तुम्हें इस रैम चैलेंज को करते हुए देख नहीं सकते, अगर देख लिया तो अगली बार वो काफ़ी ईजिली कर लेंगे। अरे ठीक है, मंजूर है ये चैलेंज। तो फिर ठीक है, सबसे पहले बता दो कौन जाना चाह रहा है। भाई साहब यार कल सबसे पहले मैं जाना चाहूंगा। अरे पहले मैं जाऊंगा यार। अरे नहीं नहीं पहले मुझे जाने दो। पहले तो मैं ही जाना चाहता हूँ सर। अरे ये तो चारों ही लड़ गए हैं, रुको मैं सेलेक्ट करता हूँ। तो सबसे पहले इस काले डॉगी को भेजते हैं। मैं भाई साहब काला डॉगी नाम नहीं है मेरा, मेरा नाम चॉप है भाई, तेरा पिछवाड़ा नोच डालूंगा मैं। अच्छा सॉरी सॉरी। तो सबसे पहले इस चॉप को, उसके बाद इस shinchan को, उसके बाद स्पिंचन को, उसके बाद फ्रैंकलिन। अरे मेरे को सबसे लास्ट में कर दिया यार, कोई बात होती है। ठीक है मंजूर है।
अरे हमें तो मंजूर है यार।
भाई मेरे को भी मंजूर है। मुझे भी अब मंजूर ही है और कोई ऑप्शन ही क्या है। ठीक है। तो भाई सबसे पहले मेरे को मौका मिल रहा भाई, मजा आ गया। ऑल द बेस्ट चॉप। तो सबसे पहले इस पार्कोर चैलेंज को कंप्लीट करने के लिए जाएगा चॉप। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा बाकी कंटेस्टेंट से कि वो जाकर छुप जाएं ताकि उन्हें ये पार्कोर रेस बिल्कुल भी ना दिखे। ठीक है जाके छुप जाते हैं। आ जाओ भाई shinchan पिंचन। ये अलग ही शर्त है यार, शायद कुछ ट्रिक्स होंगी तभी तो ये हमें छुपने के लिए कह रहा है। क्योंकि देखो भाई चॉप कंप्लीट करेगा तो हम लोग उसे इस पार्कोर रेस को करते हुए देख लेंगे, तो शायद हमें वो ट्रिक पता चल जाएगी। ओके इसीलिए छुपने को कह रहा है। ठीक है मंजूर है भाई। और भाई कैसे हो, दिख तो नहीं रहा है यहाँ से?
अरे नहीं यार नहीं दिख रहा बिल्कुल भी।
ठीक है हमें यहीं रुकना है जब तक चॉप का ये रेस कंप्लीट नहीं होता। तो सुनो डॉगी। मैं चॉप नाम है भाई मेरा। तो सुनो डॉगी। मैं चॉप नाम है भाई। अरे जो भी तुम्हारा नाम है, इस रेस को कंप्लीट करने के बाद तुम उन लोगों से बात नहीं कर सकते। ठीक है भाई ठीक है समझ गया। ओके जा रहा हूँ मैं। किधर जाना है भाई? हेलो, इधर रॉन्ग का निशान बना हुआ है, इधर इधर का एरो बना हुआ है, तो इधर ही जाना होगा। चलते उसमें क्या दिक्कत वाली बात है। हेलो, अबे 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 ये तो ये तो धोखा हो गया भाई मेरे संग, बहुत ही तगड़े वाला। ओए उधर का ही निशान बना हुआ था, मैं गिर कैसे गया? एक सेकंड फिर से ट्राई करूंगा भाई, मेरे संग कुछ तो गलत धोखा हुआ है सच में भाई, बहुत ही ज़्यादा गलत धोखा हुआ है। ये देखो भाई निशान बना हुआ है, एरो इधर जाना है और मैं सिंपली इधर गया, लेकिन मैं तो इसके आर पार निकल गया। ओए भाई इसका मतलब दूसरी तरफ जाना है। और ये क्या ट्रोल रेस है भाई। मैं भाई इसका मतलब इधर से जाना है, तो जाऊँ फिर मैं इधर से ही। ओए हाँ, ओए हाँ भाई इधर से ही जाना था। वो तेरी, मतलब जो रास्ता दिख रहा है वो रास्ता है नहीं, उसके दूसरे वाला रास्ता है। मतलब जैसे कि यहाँ पर ये रास्ता दिख रहा है, ये रास्ता है नहीं। ओ भाई साहब मैंने पता लगा लिया, पता लगा लिया भाई, ट्रिक पता लगा ली। ओ वैसे रैंप के मैनेजर भाई हम लोग कितनी बार भी गिर सकते हैं? बिल्कुल जितनी बार चाहो उतनी बार गिर सकते हो, लेकिन अगर मिशन छोड़ना चाहते हो, अगर पार्कोर रैंप छोड़ना चाहते हो तो छोड़ भी सकते हो। मैं मैं क्यों छोड़ूंगा भाई। देखो इधर लग रहा है कि इधर से रास्ता नहीं है, लेकिन असली रास्ता इधर से ही है। अब जैसे इसमें लग रहा है कि इधर से रास्ता नहीं है, लेकिन असली रास्ता पक्का होगा यहीं से। देखा भाई मैं कह नहीं रहा था, जैसा दिख रहा है इस रैंप में वैसा है नहीं। अब जैसे सबसे मुश्किल रास्ता ये लग रहा होगा, आ, नहीं नहीं वो लग रहा होगा, लेकिन सबसे मुश्किल रास्ता ये है। दिखाऊं मैं तुम लोगों को करके, ये देखो भाई इधर से, अबे नहीं, अबे यार गिर गया, मुश्किल ही है, मैं कह नहीं रहा था भाई इधर से धोखा होगा कुछ तो। तो इसका मतलब हमें इधर से जाना है और ये तो बहुत ही मुश्किल लग रहा है। ये विंडमिल, ओ भागो, ओए विंडमिल कितनी इजी थी यार, मैं कह नहीं रहा, जो रास्ता दिख रहा है वैसा है नहीं। और अभी सबसे आसान रास्ता ये लग रहा है, लेकिन हमें जाना होगा पक्का इधर से।
तो चलते हैं फिर इधर से। ये देखो भाई मैं क्या नहीं रहा हो रहा, वाह यार मैंने तो ट्रिक पता लगा ली। अब जैसे ये सीढ़ियाँ दिख रही है, ये सीढ़ियाँ, अरे अरे सीढ़ियाँ मैं, अरे यार मैं फिर से धोखा खा गया भाई। मैं यार मैं कह रहा हूँ मेरे को पता लग गया, लेकिन फिर से धोखा खा गया, बताओ गलती से मैं। इसका मतलब मेरे को सीढ़ियों से नहीं साइड से जाना था। अब ये मैं पहुँच गया सेवन्थ लेवल पे, उधर जाना है, किधर से जाऊँ मैं? बीचों बीच चलते हैं सबसे बेस्ट। अबे नहीं नकली था ये, तो लेफ्ट से चलते हैं सबसे बेस्ट, सबसे बेस्ट। अबे ये भी नकली है भाई, राइट कौन सा है? तो राइट से ही चलते हैं। चलो भाई ये तो इकलौता बचा हुआ है, ये तो सही होगा। अबे ये भी बेकार है भाई, क्या ड्रामा हो रहा है ये? तो सही कौन सा है ये बीच में से? हेलो, अरे भाई यहाँ से रास्ता था यार, क्या ड्रामा हो रहा है मेरे संग ये। चलो अब तो ये भूल भुलैया है, ये तो इजीली हो जाएगा। अरे गिर गया इधर से, तो किधर से जाना है भाई? मुझे लग रहा है हम लोग इस दीवार के भी आर पार नहीं तो, तो फिर किधर से जाना है? हेलो कोई बताएगा? अबे यार इधर से भी गिर गया मैं तो। अबे एक सेकंड, मैं ज़रा इस भूल भुलैया के साइड में से जाऊं। हेलो यहाँ से इधर से तो जा सकता हूँ शायद मैं। अबे इधर से ही जाना था यार, लेट्स गो. अब बाइक चलानी है, हो जाएगा। बाइक को किधर लेके जाऊं? इधर लेके चलते हैं, लेट्स गो सिंपली. अबे यार ये तो रैंप के संग भी धोखा हो गया। मैं भाई मेरे संग तो सिर्फ आज धोखे पे धोखे हो रहा है। ये तो असली है, और भाई साहब ये असली था। चलो आ गया मैं। अरे अरे अब कहाँ जाना है भाई? हेलो इधर जाना है। चलो भाई आ गया। और इसी के साथ फाइनली फिनिश लाइन भी आने वाली है। चलो चलो फटाफट चलो, कैसे जाऊँ मैं, कैसे? अरे गिर गया। गाड़ी लेकर चलते हैं या फिर पैदल ही चलते हैं, दिक्कत वाली क्या बात है। अबे यार पैदल नहीं जाना तो वो, वो बहुत ऊंचाई से गिरूंगा इस बार तो मैं। गया भाई इस बार तो गया भाई, हार मान रहा हूँ मैं, मेरे बस की नहीं है भाई, बहुत ही तेज चोट लग गई, मैं मेरे बस की नहीं है भाई, सॉरी सॉरी।
तो छुपे हुए जितने भी कंटेस्टेंट हैं सारे के सारे बाहर आ जाएं।
अरे पक्का?
हाँ हाँ पक्का, आ जाओ आ जाओ।
चॉप चॉप ने क्या प्राइस जीता है?
कुछ नहीं,
क्यों भाई क्यों?
क्योंकि इसने रैंप को कंप्लीट ही नहीं किया।
चॉप भाई, हेलो भाई चॉप कुछ तो बोल। चॉप भाग गया सर, वो क्यों?
क्योंकि मैंने ही उसे मना किया है कि वो किसी भी कंटेस्टेंट से बात ना करे,
लेकिन ऐसा क्यों?
ताकि तुम लोग उससे कुछ पूछ ना सको।
अरे यार ऐसी क्या रेस है ये, क्या ही ऐसा खतरनाक है इस रेस के अंदर। खैर जो भी है फिलहाल तो चॉप जा चुका है गाइस। अभी फिलहाल shinchan की नेक्स्ट बारी थी भैया I guess.
अरे हाँ यार मेरी बारी है।
तो बाकी बचे हुए दो कंटेस्टेंट जाओ छुप जाओ।
अरे मुझे क्या करना है?
कुछ नहीं, जाओ सामने की तरफ जाओ और कंप्लीट करो।
अरे ठीक है, काफ़ी ज़्यादा इजी है, सिंपली इधर चलते हैं और ये हो जाएगा कंप्लीट। अरे ये क्या हो गया यार मेरे संग, शुरुआत में ही गिर गया मैं तो।
अरे तो फिर क्या इधर से जाना है क्या? चलो चलो हो गया कंप्लीट। तो ये मैं आ गया सेकंड वाले लेवल पे और ये काफ़ी ज़्यादा इजी है इधर से। अरे गिर गया। अरे मेरे संग ये क्यों हो रहा है यार, जिधर मैं चुन रहा हूँ वो गलत रास्ता क्यों निकल रहा है? अब जैसे इधर से सिंपली इधर से जाना होगा, लेकिन ये भी नकली है। अरे तो अब क्या इधर से जाऊँ मैं? ये टैंक के नीचे से कैसे निकलूँ? टैंक के साइड से निकलने की कोशिश करता हूँ। चलो टैंक वाले भैया कुछ चोट मत पहुंचाना मेरे को, साइड से निकलने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया, क्या बात है, क्या बात है। अरे वाह निकल गया साइड से। अब कहाँ से जाना है यार, सीधे जाना है क्या? अरे उधर तो बहुत सारी विंड मिल है, मैं तो इधर से जाऊंगा बहुत ही ज़्यादा तेज़ दिमाग चलाते हुए। Let's go, आ गया। अरे नकली। अरे विंड मिल से जाने से अच्छा तो मैं इधर से ही जाऊँ यार, भले ही दो चार बार गिर के क्यों ना जाऊँ, मैं तगड़ी सी छलांग लगा देता हूँ। अरे फिर भी नहीं पहुँच पाऊंगा क्या? अरे लगता है विंड मिल के फटके खाते हुए ही जाना पड़ेगा। कोई बात नहीं, इधर से निकल लेते हैं। ये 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 विंड मिल गई और ये बच के, अरे ये क्या है? अरे विंड मिल भी नकली है क्या? क्या क्या नकली है इस रैंप में, कुछ पता ही नहीं चल रहा। चलो फटाफट से अभी आगे चलते हैं। ये तो सिंपल सा लग रहा है, इधर जाना है और सिंपली आगे बढ़ते जाना है। चलो, अरे ये भी नकली निकला, क्या हो रहा है मेरे संग?
पता नहीं भाई shinchan उधर क्या कर रहा होगा। यहाँ पर इन लोगों ने चॉप को भी छुपने के लिए अलग ही जगह पे बोल दिया है। चॉप कहाँ छुप गया है कोई आइडिया भी नहीं है भाई। पिंचन क्या लगता है भाई shinchan कैसा कर रहा होगा?
पता नहीं यार।
भाई पता नहीं भाई shinchan क्या ही परफॉर्मेंस दे रहा होगा। और बार बार ये छुपने के लिए और आपस में बात करने क्यों नहीं दे रहे भाई? I have no idea.
अरे सिंपली इधर से सीढ़ी से नहीं जाना था, क्या ही किस्मत है मेरी, फूटी किस्मत। तो इधर से जाना है क्या फिर? अरे अरे हाँ यार इधर से ही जाना था, क्या हो रहा है? अरे ये तो बीच वाला रास्ता भी नहीं था, क्या करूँ अब मैं? अरे तो लगता है ये वाला रास्ता होगा। चलो, अरे अरे इधर रास्ता नहीं, इधर था रास्ता। एक सेकंड, रास्ता पता चल गया यार। मुझे क्या लग रहा है इधर से है रास्ता। Let's go. अरे हाँ यही है रास्ता, फाइनली पहुंच गया। चलो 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 चलो, बहुत ही ज़्यादा सिंपल नहीं था ये, कोई बात नहीं इस बार हो जाएगा, बहुत ही सिंपल है ये। अरे इधर कहाँ जा रहा हूँ मैं? चलो चलो बहुत ही, अरे फिर से नीचे गिर गया। मुझे क्या लग रहा है साइड में से जाना होगा, लेकिन साइड में तो रास्ता ही नहीं है, तो इस वाले साइड से रास्ता है। चलो चलो इधर से चलते हैं। अरे हाँ हाँ बिल्कुल इधर से ही जाना है यार। चलो चलो फाइनली पहुंच गया मैं। अरे अब इधर से कहाँ से जाना है?
रुको मैं तुम्हारे लिए बाइक मंगवा देता हूँ।
चलो यार बाइक आ गई, इससे तो सिंपली हो जाएगा। ये तो फाइनली पहुंच ही जाऊंगा मैं। कम ऑन let's go.
किधर चला गया मैं? हेलो, अरे ये तो राइट वाला नकली निकला है यार, मतलब मुझे इधर लेफ्ट जाना है, लेकिन इधर तो कोई रैंप ही नहीं था, फिर भी मैं आगे कैसे आ गया मुझे नहीं पता, और मैं नीचे गिर गया। अरे ये तो बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, लेकिन जो भी है वो मैं दसवें लेवल पे पहुंच गया। इधर से अभी आगे चलते हैं। चलो इधर पता नहीं मैं किधर पहुंच गया, लेकिन आगे जाए जा रहा हूँ मैं, नीचे गिर गया। चलो अभी फाइनली फिर से गिर गया। अरे तो इधर जाना किधर है, इधर जाना है क्या? मुझे तो लग रहा है कहाँ गिर रहा हूँ मैं, तो फिर इधर जाना है क्या? अरे हाँ शायद इधर ही जाना है। पहुंच गया फ्रेंड भैया, पहुंच गया मैं। अरे चलो चलो फाइनली फिनिश लाइन के नीचे से तो निकल जाऊं कम से कम मैं। अरे किधर आ गया मैं? अरे फिनिश लाइन पे क्यों नहीं जा पा रहा मैं? मेरी बाइक ओ आ गई आ गई।
तो इसी के साथ यहाँ पर shinchan ने फिनिश लाइन को कर दिया है क्रॉस। और shinchan तुम्हें कौन सी गाड़ी चाहिए इन तीनों में से?
अरे मुझे तो वो हेलीकॉप्टर चाहिए।
तो वो हेलीकॉप्टर आज से तुम्हारा होता है। कॉन्ग्रेचुलेशंस shinchan.
अरे थैंक यू थैंक यू, मज़ा आ गया।
तुम अपनी प्राइज मनी के सामने खड़े हो सकते हो शांति से।
ठीक है थैंक यू.
तो बाकी बचे हुए कंटेस्टेंट्स आ जाओ।
अरे हमें बुला रहे हैं।
जा जा भाई पिंचन तेरी बारी है, मैं क्या आके करूँगा।
ठीक है यार मैं अभी आता हूँ।
जा फटाफट से कंप्लीट कर। मुझे पता नहीं कब मौका मिलेगा यार, सबसे एंड में पता नहीं यार इस मैनेजर ने मेरा नाम क्यों रखा है। खैर जो भी हो।
तो तुम्हारा नेक्स्ट नंबर है पिंचन।
अरे हाँ मेरा ही नंबर है, लेकिन एक सेकंड यार मेरे को बहुत ही तेज का बाथरूम आ रहा है।
अबे पिंचन भाई अभी तो बाथरूम करके आया तू।
अरे पेट खराब हो गया यार लगता है मेरा।
क्या बकवास कर रहा है?
अरे हाँ यार बहुत ही ज़्यादा इमरजेंसी है, भागो।
पेट खराब हो गया तो कितनी देर बाद निकलेगा तू?
शायद आधा घंटा या तो एक घंटा या तो दो घंटे बाद गया मैं तो।
ले भाई पिंचन तो बाथरूम में गया। अब मैनेजर भाई
तो एक काम करो, जब तक पिंचन नहीं आता तुम आ जाओ।
ठीक है फिर लेट्स गो गाइस, चलते हैं फटाफट। सही है यार इस पिंचन का पेट खराब हो गया, मेरे को नंबर मिल गया, लेकिन फिर भी थोड़ी देर बाद तो नंबर आ ही जाता मेरा, उतना कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। shinchan का पेट खराब हुआ होता तो शायद मेरे को दूसरे नंबर पे मौका, लेकिन नहीं, फिर पिंचन जाता। अगर shinchan पिंचन और चॉप तीनों का पेट खराब हो जाता तब शायद मेरे को पहले नंबर पे मौका मिलता, लेकिन तीनों का पेट कैसे ख़राब हो सकता है, वो भी एक ही संग। खैर जो भी हो, तो सर सच में मेरा ही नंबर है ये?
यस तुम्हारा ही नंबर है।
वैसे प्राइस मनी क्या क्या बचा हुआ है अभी तक?
अभी तक तो बहुत कुछ बचा हुआ है, अभी तक टैंक बचा हुआ है, बाइक बची हुई है।
बाइक से मतलब किसे है, मुझे तो टैंक चाहिए। प्राइस मनी यहाँ से नज़र भी आ रही है गाइस, ज़रा मैं एक बार उस प्राइस मनी को निहार लूँ भाई। ओके, ओहो क्या ब्यूटीफुल टैंक है वहाँ पर, इसे तो मैं ही लेकर छोड़ूंगा, लेकिन ले लूँगा तो छोड़ूंगा क्यों, नहीं मतलब मैं ही लूँगा इसे तो। तो जाऊँ सर मैं?
जाओ स्टार्ट करो।
ओके तो काफ़ी ज़्यादा सिंपल है ये, अरे ये तो बहुत ही सिंपल है, देखो टूटा हुआ है सामने हिस्सा, इधर से बेमतलब की जंप लगाने से अच्छा सिंपली इधर से जाओ। मुझे पता है ये shinchan और पिंचन जो भी, मतलब पिंचन कहाँ गया, पिंचन तो अभी फ़िलहाल बाथरूम में गया है, और अभी तक जो भी ये shinchan और चॉप गए हैं उन लोगों ने इधर से ही ट्राई किया होगा मस्त एकदम जंप लगाने का, लेकिन अपने को ऐसी टेंशन चाहिए ही नहीं, अपने को बिल्कुल सिंपली जाना है एकदम प्यार से, अपने को कोई लफड़ा नहीं चाहिए। हेलो भाई कहाँ गिर गया मैं? वो क्या ड्रामा हो गया भाई मेरे संगे, मैं तो सीधा जा रहा था, नीचे कैसे आ गया? अरे कुछ तो धोखा हुआ है, एक सेकंड एक सेकंड वापस करते हैं ज़रा ये। हेलो एक्सक्यूज़ मी भाई, मैं इधर सिंपली एकदम प्यार से जा रहा हूँ, इधर मैंने पाँव रखा तो ये पाँव देखो, पाँव अभी, अरे प, अरे ये तो नकली है, ये प्लेटफॉर्म ही पूरा का पूरा नकली है, क्या ड्रामा है ये। सर मैं क्या यहाँ पर रैंप पर किसी भी वेपन का यूज़ कर सकता हूँ?
बिल्कुल।
किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकता हूँ?
बिल्कुल, लेकिन हाँ बाइक या फिर कार का यूज़ नहीं कर सकते अलग से, जो भी रैंप पर प्रोवाइडेड बाइक्स या कार्स हैं उन्हीं का यूज़ कर सकते हो।
हाँ हाँ वो तो पता ही है मेरे को, मतलब वेपन्स वगैरह मैं यूज़ कर सकता हूँ ना भाई?
बिल्कुल डेफिनेटली।
तो ठीक है चलो गाइज़, ये मैं कुछ स्नो बॉल्स लेकर आया हूँ, कहाँ है ये रही, इनको फेंक कर देखते हैं कि कौन कौन सा प्लेटफॉर्म नकली है। ये नकली है, वो वाला वो वाला असली है, तो I guess मैं यहाँ से डायरेक्ट जंप लगा सकता हूँ। देखा देखा मेरा कमाल, देखा भाई, हल्के में ले रहे हो क्या तुम लोग मेरे को? पता नहीं भाई वैसे shinchan ने कैसे किया ये, मेरे तो लंबी लंबी टांग है तो चलो मैंने जंप लगा दी, उसने कैसे किया होगा ये? हेलो, उसने भी इतनी तगड़ी जंप लगा दी, क्योंकि ये बीच वाला प्लेटफॉर्म तो देखो भाई नकली है, इतनी तगड़ी jump, I have no idea भाई कैसे वो लोग इतनी तगड़ी जंप लगा पा रहे हैं। बाकी एक सेकेंड, अगर वो नकली है तो ये असली है। व्हाट, अच्छा तो वो shinchan यहाँ से गया होगा। अरे ये तो अलग ही धोखा चल रहा है भाई रैम पे, जो सही रास्ता दिख रहा है वो एक्चुअली में गलत रास्ता है, और जो गलत रास्ता है वो सही रास्ता है। मीन्स ये एक ट्रोल रेस होने के साथ साथ ये तो ऐसा हो गया wrong way is right and right way is wrong. What happening, what is just happening bro, I have no idea. लेकिन बहुत ही तगड़ी रेस है अगर ऐसी बात है तो। इसका मतलब जो ये दिख रहा है इसके अपने आर पर स्नोबॉल चली जाएगी। अब किधर फेंक रहा हूँ मैं, ये देखो इसके आर पर चली गई, और वही मैं अगर इधर फेंकूंगा तो यहाँ पर देखो अटक गई, मतलब ये एक सही प्लेटफॉर्म है। अरे वाह, तो अभी नेक्स्ट स्नोबॉल फेंकता हूँ। अरे अरे मेरी स्नोबॉल्स ख़त्म हो गई, चलो कोई बात नहीं, मेरे पास ग्रेनेड्स भी हैं। तो I guess ये एक नकली प्लेटफॉर्म है, और कितनी दूर फेंक दिया मैंने। अरे ओ ये तो यहीं यहीं गिर गया गलती से। ओके हाँ तो इधर फेंक के देखता हूँ मैं। अरे कितनी दूर फेंक रहा हूँ भाई मैं। अरे ओए अपने पैर के पास ही फेंक दिया मैंने, ओ शिट गलती हो गई। हाँ तो इधर फेंक के देखता हूँ मैं। ओ हाँ देखो उसके आर पार चला गया ग्रेनेड, ये नकली प्लेटफॉर्म है भाई। तो ये ये असली प्लेटफॉर्म है। आ, हाँ ये ग्रेनेड यहीं रुक गया, मैं फिर भी गिर गया यार।
तो इसका मतलब गाइस ये असली प्लेटफॉर्म है। I guess हमें टैंक के ये जो तोप है इनको पकड़ के इन टैंक्स के ऊपर से जाना होगा। चलो फिर चलते हैं टैंक्स के ऊपर से। अरे पकड़ना भाई, सिंपली सिंपली पकड़ के खड़े हो जा भाई तू। अरे किधर जा रहा है भाई तू? सिंपली इस टैंक की तोप को पकड़ो। ओ वेट, मैं टैंक के अंदर कैसे घुस गया? क्या ड्रामा चल रहा है ये? कैसा रैम बनाया भाई इन लोगों ने, एकदम दिमाग खराब करने वाला। I have no idea मैं कैसे चला गया, अंदर चला गया मैं टैंक के। अरे ये तो बहुत ही ज़्यादा यूनिक टैंक है भाई। ये तो मतलब एक तरीके से थ्री डी होलोग्राम कह सकते हो तुम लोग, बस दिख रहा है, ये है नहीं यहाँ पर ऐसा कुछ। अरे वाह, ये तो बहुत ही ज़्यादा यूनिक रैंप है। मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है भाई। इसका मतलब इसके आर पर ग्रेनेड, अरे ग्रेनेड तो टकरा गया इससे, ये देखो। अरे क्या मेरा दिमाग हिला देंगे ये आज। ओके चलते हैं, कम ऑन। तो इधर तो I guess ये नकली ही होगा डेफिनेटली। अरे ग्रेनेड तो ऊपर ही टिक गया, मतलब ये असली है, असली है। मैं फिर भी नीचे गिर गया। ग्रेनेड टिक गया था भाई यहाँ पर, मतलब ये असली है प्लेटफॉर्म। सो लेट्स गो। अभी फिर आगे से, अबे असली नहीं था, आगे जाके, आगे जाके नकली था। नकली कौन सा वाला पार्ट था, ये वाला? अरे कितनी दूर फेंक दिया मैंने ग्रेनेड। और हाँ यहाँ गिर गया ग्रेनेड नीचे जाके, मतलब ये नकली पार्ट है। चलो उधर से चलते हैं। थोड़े विंड मिल्स के फटके खाने पड़ेंगे, बहुत ज़ोरदार लगेंगे भाई इसके फटके तो। आम, चलते हैं, come on come on come on, बहुत ही बढ़िया। एक सेकेंड, अरे ये क्या है? अबे विंड मिल्स भी नकली है। इसका मतलब इस रैम चैलेंज में जो असली दिख रहा है तुम लोगों को वो नकली है। मतलब fake is real and real is fake. अरे भाई साहब क्या क्या चल रहा है इस रैम चैलेंज में, मेरा तो दिमाग हिला के रख दिया इस रैम्प ने। तो इसका मतलब ये फेक है, ठीक है। ये असली तुम लोगों को दिख रहा होगा लेकिन है ये फेक। भले ये ग्रेनेड्स यहाँ पर टिक गए हैं लेकिन आगे जाके ये नकली ही होगा ज़रूर। देखो ग्रेनेड मेरा आर पर चला गया वो, और नीचे जाके ब्लास्ट हुआ है। और वहीं पे ये तुम लोगों को लग रहा होगा कैसा अजीबोगरीब डिब्बा है, लेकिन इसके आर पार हम लोग जा सकते हैं। भाई समझ गया, समझ गया मैं रैम चैलेंज। अब जैसे ये सीढ़ी है, सीढ़ी तुम लोगों को लग रही होगी असली है, ये तो शायद असली है। मेरा ग्रेनेड यहीं पे आ गया, तो हो सकता है शायद वो वाली सीढ़ी नकली हो। हेलो, अरे उससे तो टकरा। ओ इधर रास्ता है, देखो ग्रेनेड यहाँ टिक गया था। ओ ये वाली नकली है, ये वाली नकली है भाई सीढ़ी, मतलब रास्ता यहाँ से है और ये वाली जो सीढ़ी है ये फेक है। मैं इसके आर पार चला गया था भाई, देखा। हम मैं सच्चाई से पर्दा उठा रहा हूँ भाई, सच सामने ला रहा हूँ मैं, भले मेरा मुंह टूट रहा है। रैम कंप्लीट करने में कुछ हो या फिर ना हो, मेरे ग्रेनेड्स ख़त्म हो गए भाई, आठ बचे हैं सिर्फ। तो अब देखो यहाँ पर सिंपली क्या लग रहा है कि तीन रास्ते हैं जाने के, लेकिन ये डेफिनेटली फेक होगा। यस ये भी, एक सेकेंड, ये भी फेक है भाई, नीचे चला गया मेरा ग्रेनेड। और ये भी फेक है। और यहाँ पे टप्पा खा के गया भाई ग्रेनेड, यहाँ पे फुदक के गया, इसका मतलब यहाँ पर रैंप है। देख रहे हो भाई तुम लोग कमाल मेरा। अब जैसे ये है, अब इधर देखते हैं क्या क्या फेक है। ये तो चलो असली है, ग्रेनेड यहाँ टिक गया।
ठीक है, देखते हैं ये असली है कि नहीं। यहाँ भी ग्रेनेड टिक चुका है, ये असली है। अब आगे देखते हैं कि असली है कि ओ फेक, ग्रेनेड मेरा नीचे चला गया, आर पार हो गया भाई, आगे फेक है। तो फिर देखना पड़ेगा और कोई रास्ता है क्या? और कोई रास्ता तो दिख नहीं रहा है। एक सेकंड, तो इधर से ही कोई रास्ता होगा सीक्रेट सा। हाँ, कहाँ गिरा मेरा ग्रेनेड? हाँ यहीं तो गिरा है शायद। हाँ, उधर भी फेक है। हेलो भाई, उतनी दूरी में कैसे तय करूँ? हम्म, ओ वेट, इधर से है एक, इधर से एक पतली सी गली है। ये तो फेक नहीं है भाई। हेलो, नहीं ये असली है, ये असली है। मेरे ग्रेनेड्स ख़त्म, मेरे ग्रेनेड्स हो गए ख़त्म। स्टिकी बॉम्ब बचे हैं, स्टिकी बॉम्ब तो कहीं भी चिपक जाते हैं। ओ बाइक, चलो भाई अभी हम लोगों को जाना है सामने की तरफ। बट अभी देखो मैं तुम लोगों को चेक करवाता हूँ। वो सामने जो प्लेटफॉर्म दिख रहा है वो दिख तो असली रहा है, लेकिन होगा ज़रूर वो फेक, क्योंकि मेरा स्टिकी बॉम्ब आर पार चला गया। देखा, मतलब हमें इस वाले रैंप से नहीं, हमें उस वाले रैंप से जंप लगानी है। देख रहे हो भाई तुम लोग मेरा दिमाग कितना ज़्यादा तेज़ दिमाग लगा रहा हूँ मैं। फिलहाल तो तुम लोगों को आज की इस रैंप चैलेंज में मज़ा आ रहा हो तो गाइस वीडियो को जाकर लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। यस, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन प्रेस कर देना। और इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर देना, लिंक डिस्क्रिप्शन में। और नहीं पहुंच पाया मैं, अबे रैंप दिख तो रहा है लेकिन पीछे नहीं दिख रहा, फिर भी रैंप है यहाँ पे। और ये तो अलग ही लेवल की रेस है भाई। Let's go. और इधर दीवार दिख नहीं रही है लेकिन है यहाँ पे दीवार है। ये देखो गोलियां पड़ रही है दीवार पे, ये देखो दीवार पे छेद भी हो रहे हैं। और अब भाई ये तो इनविजिबल इनविजिबल विजिबल विजिबल क्या क्या है यहाँ पे। तो यहाँ से I guess कोई गाड़ी लेकर हमें जाना पड़ेगा आगे। नॉर्मली कोई बंदा होगा तो क्या सेलेक्ट करेगा, एक स्पोर्ट्स कार। बट यहाँ पर स्पोर्ट्स कार एक जेट्स की है, और कोई नॉर्मल बंदा होगा तो उसे क्या लगेगी ये जेट्स की है, बट यहाँ पर ये जेट्स की एक स्पोर्ट्स कार है। व्हाट, ये तो अलग ही लेवल की चीज़ है भाई। जो कार है वो रियल में बोट है और जो बोट है वो असली में कार है एक। जैसे अब ये गाड़ी दिख रही है लेकिन है ये एक जेट्स की। अब जैसे वो जेट्स की दिख रही है लेकिन है ये एक कार। अरे वाह भाई वाह, मज़ा आ गया यार, मज़ा ही आ गया इस रैम चैलेंज में तो। अब देखना पड़ेगा यहाँ पर कि नकली क्या है और असली क्या है। जैसे ये वाला जो पार्ट है इसके आर पार हो जा रही है मेरी गोलियाँ, ये नकली है। यहाँ गोलियाँ लग रही हैं, ये असली है। यहाँ गोलियाँ लग रही हैं, ये असली है, ये असली है। अच्छा जहाँ जहाँ ये निशान बने हुए हैं वो नकली है। गॉट it, got it, समझ गया मैं। तो हमें कुछ भी करना है, बस उन निशानों पे नहीं जाना है। तो यहाँ से अगर मैं जाऊँगा तो वो निशानों ने तो पूरा इस एरिया को क्लोज़ कर रखा है, तो इधर से नहीं जाना है। इसका मतलब हमें इधर से जाना है सिंपली, और इधर से जाना है, यहाँ से फिर इधर, इधर कोई निशान नहीं है। और इसी के साथ क्रॉस कर दिया हम लोगों ने इस फिनिश लाइन को।
और मौका मिलता है हमें एक गाड़ी सेलेक्ट करने का, क्यों सर?
बिल्कुल। तो अब तुमने इस फिनिश लाइन को जिस हिसाब से क्रॉस किया है, तुम बची हुई दोनों गाड़ियों में से कोई सी भी गाड़ी ले सकते हो। कौन सी लेना चाहोगे?
अरे बाइक क्यों लूँगा मैं, बाइक तो बहुत सारी है मेरे पास। टैंक चाहिए, वो भी मिलिट्री वालों का ये स्पेशल सा टैंक। तुम लोगों को अगर चॉइस मिलती गाइस हेलीकॉप्टर, टैंक और बाइक में से सेलेक्ट करने का, तो तुम लोग क्या सेलेक्ट करते कमेंट में जाकर बताओ। बाकी वीडियो को लाइक नहीं तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो करो यार। और मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए गाइस गुड बाय।
अरे पिंचन का क्या हुआ, पिंचन क्यों नहीं आया यार?
पिंचन अभी बताता हूँ। पिंचन भाई कैसे हाल है?
अरे यार अभी बहुत बुरे हाल है, पेट खराब है मेरा बहुत बुरी तरीके से, अभी दो घंटे कम से कम लगेंगे।
ठीक है बैठा रहे आराम से।